आज मैं आपके साथ ऐसी mithai की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे बनाने के लिए ना हमें mawa की ज़रूरत होगी और न ही चाशनी की। घर में मौजूद सिर्फ दो चीज़ों से इस mithai को बनाएंगे जिसे हर कोई आसानी से बना सकता है और बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने स्टोव पे पैन रख दी है, पैन गर्म हो चुका है तो यहाँ पर डाल देंगे आधा कप सूजी। सूजी डाल करके इसको अच्छे से हमें भून लेना है। इसको लगभग हमें तीन से चार मिनट तक धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो देखिए यहाँ पर चार मिनट मैंने इसको भून ली है, थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया है। तो यहाँ पर अब डाल देंगे आधा कप, यहाँ पर मैंने मैदा का यूज़ की है तो इसमें मैदा डाल देंगे और मैदा डाल करके इसको भी अच्छे से हमें भून लेना है। इन दोनों को अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे ताकि अच्छी सी इसमें से खुशबू आने लगे और इसको लगातार हमें चलाते हुए भूनना है ताकि ये जले नहीं। अगर छोड़ देंगे तो ये जल सकता है, इसलिए हमें इसे छोड़ना नहीं है। मीडियम फ्लेम पर लगातार इसे चलाते हुए हमें अच्छे से भून लेना है ताकि अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो देखिए आधा ये भून चुका है, थोड़ी देर और इसको भून लेते हैं। तो लगभग हमें इसे छः से सात मिनट तक इसको हमें भून लेना है। तो देखिए इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है, एकदम से कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तब यहाँ पर क्या करेंगे कि स्टोव को बंद कर देंगे और ये अच्छे से भून चुका है। तब इसको क्या करेंगे कि किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। इसको इस तरह से बर्तन में निकाल करके आप फैला देंगे ताकि अच्छे से ये ठंडा हो जाए। इसके बाद इसी पैन में मैं ले रही हूँ दो कप दूध। ये फुल क्रीम दूध है और इसको डाल करके इसमें क्या करेंगे कि हमें अच्छे से उबाल ला देना है। तो ये देखिए उबाल आ चुका है तो इसमें डाल देंगे आधा कप चीनी। इसके बाद डाल देंगे यहाँ पर एक चौथाई चम्मच में डाल रही हूँ इलायची पाउडर, जिससे बढ़िया सा टेस्ट आए। और इसको डाल करके और चीनी को क्या करना है कि हमें इस तरह से चलाते हुए अच्छे से इसमें मेल्ट कर लेना है। यहाँ पर मैंने आधा कप सूजी और आधा कप मैदा ली थी, तो दोनों मिलाकर एक कप हुआ, तो उसका डबल मैंने यहाँ पे दूध का यूज़ की है। तो चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया। इसके बाद क्या करेंगे कि अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसको अच्छे से हमें इसमें डाल देना है और इस डालने के बाद लगातार चलाएंगे ताकि ये गुठली जैसा नहीं रहे। इस तरह से आंच को एकदम धीमी आंच पे इसको हमें अच्छे से चलाते हुए पकाना है। तो दूध में ये अच्छे से पक जाएगा ना तो ये एकदम से बढ़िया सा इसका टेस्ट आता है। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए हमें एकदम मिलाते जाना है ताकि इसमें गुठली नहीं आए। तो देखिए कुछ इस तरह से हमने मिला ली है और काफ़ी अच्छे से एकदम से ये ड्राई हो जाता है, डो के फॉर्म में हो जाता है। तब इसको क्या करना है कि हमें निकाल लेना है बर्तन में और इसको हाथों से अच्छे से हमें मसल लेना है ताकि एकदम से ये सॉफ्ट हो जाए। और इसके बाद क्या करेंगे कि इसका हमें दो भाग कर लेना है। तो पहले इसको अच्छे से मसल लेते हैं ताकि एकदम से ये सॉफ्ट हो जाए।
और इस तरह से हमें इसको दो भागों में कर लेना है। तो दोनों को सेम रखेंगे, बराबर में रखेंगे। तो एक को क्या करेंगे, एक साइड रख देंगे और एक में हमें क्या करना है कि इसमें कलर लगाना है। तो मैं यहाँ पे इसमें क्या कर रही हूँ कि ऑरेंज कलर का ये फूड कलर है, तो इसमें इस तरह से हमें लगा देना है। तो इस तरह से मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल करके इसको मिला रही हूँ। तो देखिए कितना बढ़िया सा प्यारा सा कलर आ गया है। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है, काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट भी हो गया है। तब इसको हमें करना क्या है कि इस तरह से गोली बना लेना है, गोली टाइप का ये गोल गोल राउंड राउंड कर लेना है। देखिए काफ़ी अच्छे से ये हो जाता है। इसी तरह से हमें ये ऑरेंज का और जो वाइट है दोनों का इस तरह से हमें राउंड राउंड कर लेना है गोल गोल। इसके बाद क्या करेंगे, इस तरह से हमें इसको दबाना है और साइड साइड से इस तरह से हमें चिकना कर लेना है। तो दोनों को इस तरह से दबाएंगे और दोनों को बराबर साइज़ में रखना है हमें। तो इस तरह से देखिए कितना बढ़िया से ये हो जा रहा है। इसके बाद इसके ऊपर ये रखेंगे और इसको इस तरह से हमें दबा देना है और दबा करके इसको दोनों तरफ से इस तरह से हमें बराबर कर लेना है और एकदम से चिकना कर लेना है। अगर आपको लग रहा है कि हाथों में चिपक रहा है तो हाथों में थोड़ा सा घी लगा सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया ये mithai बन करके तैयार हो गया। दो कलर में कितना बढ़िया लुक भी आया है और एकदम आसान तरीके से हमने बनाया भी है इसे। तो देखिए हमने इसी तरह से सारा बना करके तैयार कर ली है। इस mithai को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम खर्च में ये बन करके तैयार हो जाता है। खाने में भी टेस्टी लगता है, ऐसा नहीं है कि खाने में बढ़िया नहीं लगेगा, खाने में भी बढ़िया लगता है ये। तो हमने यहाँ पे सारा बना करके तैयार कर ली है। तो इस तरह से आप कम खर्च में बहुत ही आसान तरीके से mithai बना करके तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद है आज की रेसिपी पसंद आई होगी, तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.